कि आजादी का पर्व महद सम्मना रहा भारत सारा, कि आज़न जन में जोश है, पूरे भारत में आकरोश है, एक दिन का स्वाविमान है, फिर धरा सम्मान है कि शुब कामनाएं देने से आजादी का महत्व पूर नहीं होता और एक दिन ते रंगा लहराने से कोई परिपूर नहीं होता कि भारत मा की जै बोलना क्या राजकता फैलाता है बंदे मातरम का जै घोश इनको क्यों नीच बनाता है कि ऐसी आजादी कि अभिलाशा उन वीरों ने सोची थी जिन वीरों ने देश भक्त में अपनी ऐस दबोची थी कि जिस सेना का पूर्ण वर्ष अपमान तुम करते आए हो एक दिवस में उस सेना को क्या सम्मान दे पाओगे कि आजादी तो मिल गई राजन पर क्या उसे निभापाओगे कि भगस सी नाराज बैठे हैं आज स्वर्ग के द्वार कि जिस भारत को वो चाहते थे वो है आज बेकार कि क्यों जूले वो फंदे पे ये शोक वो आज जताते हैं कि कैसे नीचों के लिए मर गई सुकुदेव को आज बताते हैं कि मैंने तो फंदे को गले लगाया विना विचार किये कि मेरा भारत सुन्दर होगा ऐसा नम निर्मान किये आजादी के उन वीरों पर भी राज नीती तुम करते हो उन वीरों का शोर चुक्र अपने तलवे पर घरते हो कि जिस दिन उन वीरों ने अपना वर्चस लुटाया था उस कलकत्ता वाले दिन को दुमने खेला दिवस मनाया था कि गाने और बजाने से क्या आजादी पूरी होती कि सजने और सजाने से क्या आजादी पूरी होती क्या आजादी पूरी होती अपनी मांगे मनवाने से या आजादी पूरी होती अपने कलतब निभाने से कि उस आजादी के महायुद में कईयों ने खून बहाया था कि बड़ी भयानक देख विवस्ता भारत भी चिलाया था कि खुशी खुशी जो भश्म हो गए आजादी की भाटी में कि उन्वीरों का खोन मिला इस हिंदुस्तान की माटी में कि क्यों गद्दारों की भाटी इस भारत में विश्ट डालते हो क्यों अपने पुर्खों की स्वभिमान को ललकालते हो कि एक आजाद देश में बैटे हो इसलिए इतराते हो आजादी का उच्छम मनाने दुश्मन की देश में जाते हो कि अटल जी की कुछ पंगतियां के साद में इस कविता का अंत करूँगा कि दिन दूर नहीं खंडित भारत को पुना अखंड बनाएंगे गिलगित से गारो परवत तक आजादी परव मनाएंगे उस सुन दिवस के लिए आज से कमर कसे बलिदान करें जो पाया उसमें खो न जाए जो खोया उसका ध्यान करें जैहिंग जभारत